आज हम किसी भी हाईवे के ऊपर जाते हैं तो बहुत सारे खाने के ढाबे मिल जाते हैं और ये ऐसे होटल होते हैं या फिर ऐसे ढाबे होते हैं जो कि 24 घंटे चलते रहते हैं, क्योंकि बड़े-बड़े जो हाईवेज़ होते हैं वो एक स्टेट को दूसरे स्टेट से कनेक्ट करते हैं, तो इनके ऊपर दिन रात साधन चलते हैं और उनमें बैठे पैसेंजर सभी खाना खाने के लिए ढाबे पर रुककर वहाँ पे खाना खाते हैं, जिनकी वजह से ढाबे का बिजनेस की डिमांड कभी भी कम नहीं होती। क्योंकि जैसा कि मैंने बताया, यह एक ऐसा बिजनेस है जो कि 24 घंटे चलता रहता है, जिसका कारण है हाईवे के ऊपर चलने वाले सभी साधन। जितना ज़्यादा साधन चलते जाएंगे उतने ज़्यादा कस्टमर आएंगे और जितना ज़्यादा कस्टमर आएंगे उतना ज़्यादा सेल होगा और जितना ज़्यादा सेल उतना ज़्यादा प्रॉफिट। मतलब अगर आप इस बिज़नेस को ओपन करना चाहते हो या फिर खोलना चाहते हो तो इस बिज़नेस को आप बहुत ही आसानी से शुरू भी कर सकते हैं और इस बिज़नेस से बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट भी गेन कर सकते हैं, क्योंकि इस इंडस्ट्री की जो मार्केट साइज़ है वो लगभग 5.99 लाख करोड़ रुपीस की हो चुकी है और यह हर साल 9% के कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट से बढ़ती रहती है, जिसका मतलब इस इंडस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा हाई अपॉर्चुनिटी है। तो आपको क्या यह बिज़नेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? देखिए, मेरी नज़र में हाँ, इस बिज़नेस को आपको शुरू करना चाहिए क्योंकि इसकी ग्रोथ रेट हाई है और इस बिज़नेस को शुरू करना बहुत ही आसान, इसमें रिस्क बहुत कम है। आप इसको बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट से भी स्टार्ट करके बहुत ही अच्छी खासी रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो और सबसे अच्छी बात, इस बिज़नेस की डिमांड कभी भी ख़त्म नहीं होने वाली है। तो अगर आप इस बिज़नेस को ओपन करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम आपको यह बताएंगे कि आप इस बिज़नेस को कैसे शुरू करें, इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए आपको कौन-कौन से इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, इस बिज़नेस में कितना प्रॉफिट होगा, साथ ही साथ इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए आपको कितने रुपए की लागत मतलब कि इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है और कौन-कौन से लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन कराने पड़ सकते हैं। इन सभी टॉपिक्स पर हम लोग बहुत ही डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम शिवांग है और आज हम बात करने वाले हैं ढाबे के बिज़नेस के बारे में। सबसे पहले आपको अपने ढाबे का कॉन्सेप्ट डिसाइड करना होगा, जैसे कि आपके ढाबे का साइज़ क्या होगा, मतलब कि आप अपने इस बिज़नेस को कौन से लेवल पे स्टार्ट करने वाले हो, स्मॉल लेवल, मीडियम लेवल या फिर लार्ज लेवल। यह डिसाइड करने के बाद आपको यह भी डिसाइड करना होगा कि आप इस बिज़नेस को ओपन करने के लिए कितना इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, इसका डिसीजन आपको लेना होगा। साथ ही साथ आपको अपने ढाबे का थीम भी डिसाइड करना होगा, मतलब कि आपके अपने ढाबे का इंटीरियर और एक्सटीरियर का भी डिसीजन लेना होगा। ये सब डिसाइड करने के बाद आपको अपने बिजनेस के लिए लोकेशन डिसाइड करना होगा। देखो, लोकेशन ऐसा होना चाहिए जहाँ पे भीड़ ज़्यादा हो, ठीक है ना, जैसे कि रेलवे स्टेशन के पास हो, नेशनल हाईवेज़ के पास हो, टूरिस्ट स्पॉट्स हो, आसपास पेट्रोल पंप हो। तो ये सब कुछ ऐसे बेसिक लोकेशन है जहाँ पे आप इस बिज़नेस को शुरू करोगे। और सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि यह जो लोकेशन है ये मार्केट से थोड़ी नज़दीक हो, जिससे कि आपको कोई भी सामान मंगाना हो तो आप अपने मार्केट से ईजिली परचेज कर सको और वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी अवेलेबल होनी चाहिए।
ठीक है ना। ये बात हो गई लोकेशन से रिलेटेड। तो लोकेशन डिसाइड करने के बाद आपको अपने ढाबे का इंफ्रास्ट्रक्चर डिसाइड करना होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब कि आपका जो ढाबा है वो स्पेशियस होना चाहिए, वहाँ पे वेंटिलेशन की फैसिलिटी अवेलेबल हो, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई अवेलेबल हो, एयर कंडीशनिंग की फैसिलिटी अवेलेबल हो, वाटर सप्लाई अवेलेबल हो। सो ये सब कुछ बेसिक फैसिलिटीज़ हैं जो कि आपको चेकआउट करने होंगे जब आप अपने ढाबे का इंफ्रास्ट्रक्चर डिसाइड करोगे। इंफ्रास्ट्रक्चर डिसाइड करने के बाद आपको अपने ढाबे के अंदर इक्विपमेंट्स लगाने हैं। देखो, सबसे ज़रूरी इक्विपमेंट्स अटेंसिल्स मतलब बर्तन, हर प्रकार के बर्तन आपके पास होने चाहिए। उसका अमाउंट लगभग पचास हज़ार मान के चलते हैं। बर्नर चाहिए दस हज़ार, गैस सिलेंडर ज़्यादा से ज़्यादा पाँच गैस सिलेंडर लोगे तो पाँच हज़ार, बिल मशीन पाँच हज़ार, सीसीटीवी कैमरा दस हज़ार, चेयर दस हज़ार, फ़ैन पाँच हज़ार, फर्नीचर पचास हज़ार, इन्वर्टर बीस हज़ार, इंटीरियर पच्चीस हज़ार, एक्सटीरियर पच्चीस हज़ार और भी जो अदर इक्विपमेंट्स है जैसे कि फ्रिज हो गया, मिक्सर हो गया, तो ये सब कुछ बेसिक जो इक्विपमेंट्स और भी लग सकते हैं उनके लगभग पचास हज़ार हम मान के चलते हैं। तो टोटल इक्विपमेंट्स में ही आपको लगभग दो लाख पचासी हज़ार का इनिशियल इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है। तो ये होगी बात इक्विपमेंट से रिलेटेड। अब हम बात करते हैं रॉ मटेरियल सप्लायर के बारे में। देखो, रॉ मटेरियल सप्लायर आप ऐसे चूज़ कीजिए जो आपकी दुकान से मतलब आपके ढाबे से पास हो, ठीक है ना, जिससे कि आपको जितना सामान चाहिए वो तुरंत आपको ईजिली सप्लाई हो जाए। और वो जो दुकान आप चूज़ कर रहे हो उसकी क्वालिटी मतलब उसके प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए और वो सही प्राइस पे सही प्रोडक्ट देने को रेडी हो, ये भी आपको ध्यान रखना होगा। क्वालिटी से आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है क्योंकि क्वालिटी ही आपके कस्टमर को रिपीट बनाएगी। तो ये हो गई बात आपके रॉ मटेरियल सप्लायर कैसे होने चाहिए। अब रॉ मटेरियल आ गए, उसके बाद आपको अपने शॉप के लिए एक मेन्यू तैयार करना होगा। मेनू में आपके सभी फूड प्रोडक्ट के लिस्ट देने होंगे, कितने कितने प्राइस रेंज पे कौन-कौन से आपके फूड आइटम्स अवेलेबल हैं, इसकी भी आप लिस्ट जारी करो, जिससे कि आपका कस्टमर ऑर्डर करते वक्त कोई भी कंफ्यूज ना रहे। ये डिसाइड करने के बाद आपको अपने बिजनेस को रजिस्टर कराना होगा आरओसी के साथ, चाहे तो सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म में, पार्टनरशिप फर्म में, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म में, वन पर्सन कंपनी में, इन पांचों में से आप किसी एक में भी अपने बिजनेस को रजिस्टर करा सकते हो। यह तभी ज़रूरी है जब आप इस बिज़नेस को बहुत ही बड़े लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो। लेकिन अगर आप इस बिज़नेस को बहुत ही स्मॉल लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो तो आपको अपने बिज़नेस को एमएसएमई या फिर एसएमई के थ्रू रजिस्टर कराकर इस बिज़नेस को रन कर सकते हो। एफएसएसआई फूड लाइसेंस आपको लेना होगा, शॉप एस्टेब्लिशमेंट एक्ट के तहत लाइसेंस लेना होगा, जीएसटी कंपलसरी हो जाएगा। अगर आपके साल भर का जो टर्नओवर 12 लाख से ऊपर हो जाता है तो जीएसटी कंपलसरी हो जाएगा। और भी कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स जैसे कि rental agreement, current bank account, PAN card, ISI certificate, ये सब कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपको रिक्वायर होगा। यह डिसाइड करने के बाद आपको अपने बिजनेस को ऑपरेट करने के लिए कम से कम दो वर्कर की ज़रूरत होगी। वर्कर ऐसे होने चाहिए जिनके पास मैनर्स अच्छे हों और वो अपने सर्विस में फुल्ली ट्रेंड हो, जिससे कि वो अपने कस्टमर को अच्छी खासी सर्विस प्रोवाइड कर सकें। तो ये हो गई बात रिक्रूटिंग स्टाफ से रिलेटेड। अब हम बात करते हैं प्रमोशन मार्केटिंग के बारे में। देखो, आप अगर आप अपने बिजनेस की सेल्स को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको अपने बिजनेस की प्रमोशन मार्केटिंग करना पड़ेगा। तो शुरुआत में आप अपने बिजनेस की प्रमोशन मार्केटिंग कैसे करोगे? देखो, शुरुआत में आप अपने बिजनेस की विजिटिंग कार्ड और पैम्पलेट को छपवा कर लोकल एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करवाओ, सोशल मीडिया या फिर डिजिटल मार्केटिंग करवाओ। आप जो भी प्रोडक्ट प्रोवाइड कर रहे हो, सर्व कर रहे हो, उसकी एक बाकायदा वीडियो बनाकर आप अपने यूट्यूब पे अपलोड करो। आप इस ऑफलाइन सर्विस को ऑनलाइन लेके जाओ। कैसे लेके जाओगे? एक वेबसाइट को बनवा कर, जिसमें जितने भी नए कस्टमर आए उनके लिए स्पेशल ऑफर और जो रेगुलर कस्टमर है उनके लिए अलग से स्पेशल ऑफर होना चाहिए। तो ये हो गई बात प्रमोशन मार्केटिंग से रिलेटेड। अब हम बात करते हैं प्रॉफिट के बारे में। प्रॉफिट इन अ मंथ, देखो जनरली इस बिज़नेस में कम से कम आपको 20 से 30 परसेंट का मार्जिन इजीली मिल जाएगा। तो अगर आपके बिज़नेस का टर्नओवर 5 लाख तक का है और अगर हम प्रॉफिट से 25 परसेंट मान के चलते हैं तो आप एक महीने में कम से कम एक लाख पच्चीस हज़ार का ईजिली प्रॉफिट गेन करोगे। तो ये हो गई बात प्रॉफिट से रिलेटेड। अब हम बात करते हैं इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए आपके पास कितने इन्वेस्टमेंट रिक्वायर हो गया, ठीक है ना, आपके पास कितने रुपए की ज़रूरत होगी। सिक्योरिटी डिपॉजिट पचास हज़ार, रेंट दस हज़ार, डिजिटल मार्केटिंग दस हज़ार, रजिस्ट्रेशन लाइसेंसेस बीस हज़ार, मार्केटिंग कोलेट्रल दस हज़ार, इक्विपमेंट दो लाख पचासी हज़ार, सैलरी बीस हज़ार, इलेक्ट्रिसिटी बिल पाँच हज़ार, रॉ मटेरियल दो लाख। तो टोटल मिला जुला कर छः लाख दस हज़ार का इनिशियल इन्वेस्टमेंट लग सकता है इस बिज़नेस को एक मीडियम लेवल पर स्टार्ट करने के लिए। अगर आप इस बिज़नेस को बहुत ही स्मॉल लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो या फिर करना चाहते हो तो आपको कम से कम अस्सी हज़ार से लेके पाँच लाख तक का इनिशियल इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है। लेकिन अगर आप इस बिज़नेस को बहुत ही लार्ज लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो तो आपको कम से कम पाँच से पंद्रह लाख तक का इनिशियल इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है। सो थैंक यू एवरीवन. अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक यू, धन्यवाद, हैव अ गुड डे।